Enemy down! Killing. Enemy down! No mercy! Enemy down!
काफ़ी लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि एरिना सेटिंग्स आप कैसे कंट्रोल सेटिंग्स कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताएंगे आप लोग कैसे आप सेट कर सकते हैं एरिना ट्रेनिंग वाली है जो, उसको आप लोग कैसे कंट्रोल सेट कर सकते हैं। और काफ़ी लोग बताते हैं आपके कंट्रोल कैसे हैं, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आप प्रो लेवल सेटिंग्स आप लोग कर सकते हैं। भाई आप लोग सभी लोग जानते हैं कंट्रोल का रोल कितना ही ज़्यादा होता है, क्योंकि आप लोग सभी लोग जानते हैं परफेक्ट साइज और परफेक्ट प्लेसमेंट बहुत ज़रूरी है। आप लोग आप सभी लोग जानते हैं परफेक्ट साइज आपको रखना ही पड़ेगा, चाहे स्कोप की हो, चाहे जॉयस्टिक की हो, चाहे जंप की हो, आपको परफेक्ट साइज रखना पड़ेगा और प्लेसमेंट की बात ही छोड़ें। तो इसीलिए मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ जो कि मैं प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ, उसके बाद आप लोग उसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं चलता हूँ गेम स्क्रीन पे। तो होम स्क्रीन पे जाने के बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे मैं पहले सेटिंग्स आपको दिखा देता हूँ। दो तरीक़ों से कर सकते हैं, एक गेम स्टार्ट करके आप कर सकते हैं, एक दूसरा तरीका है जो बहुत ही ईजी है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ गेम वाला आप कैसे कर सकते हैं। आपको सबसे पहले गेम स्टार्ट कर लेना है। गेम के अंदर ही आप सारी सेटिंग्स कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दूसरा ऐसा ट्रिक बताऊंगा जो कि गेम भी स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा, आप लोग बस कर लेंगे। आप लोग जो चाहे सेटिंग्स आप करना चाहे, जो कंट्रोल जैसा रखना चाहे आप लोग रख सकते हैं। तो फिलहाल मेरा गेम स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे मैं ओ बहक बहक जाता हूँ भाई। तो पहले मैं सेटिंग्स पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे सेटिंग्स पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कंट्रोल सेट करना है तो कंट्रोल पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको सारे आपके कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। आपको जो जहाँ पे रखना है, मैं आपको जैसे दिखा रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकल आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको अपने हिसाब से सेट करना है। जहाँ पे जो रखना है आप लोग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो भाई आप लोग यहाँ पे सेव करने के लिए सेव पे क्लिक कर सकते हैं, और अगर सेव नहीं करना चाहें not save पे क्लिक कर लीजिएगा। तो उसके बाद आपके यहाँ पे कुछ सेव और not save, जैसे कि आप लोग सेव नहीं करना चाहते आप लोग इस प्रकार से कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे आना है, सेटिंग्स को ओपन कर देना है। दूसरा ऑप्शन में बहुत ही ईजी है, तो यहाँ पे कंट्रोल पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे कंट्रोल लेआउट हमें तीन देखने को मिलते हैं। आप लोग जो लेआउट यूज करते हैं आपको क्लिक कर लेना है। जैसे थर्ड यूज करते हैं तो थर्ड पे क्लिक करके आप लोग कस्टमाइज कर लीजिएगा। अगर आप थर्ड यूज नहीं करते हैं, जैसे मैं आपको फर्स्ट करके दिखाने हूँ वैसे थर्ड भी होगा। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट यूज करता हूँ, फर्स्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा आपके कंट्रोल्स। लेकिन भाई ये टीपीपी क्लासिक वाले हैं, इसको चेंज करने से आपको क्लासिक वाले सारे कंट्रोल्स चेंज हो जाएंगे। लेकिन भाई आप यहीं पर आप देखेंगे, यहीं से आप लोग कर सकते हैं एरिना की। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक रीसेट का ऑप्शन मिला है, तो इसके ऊपर पे क्लिक करना है, नॉट नीचे। तो आपको ऊपर करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एरिना एफ और टीपीपी दोनों मिलेगा। अगर जो एफ खेलते हैं उस पर क्लिक करके आप लोग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। नाइन्टी परसेंट लोग तो टीपीपी ही खेलते हैं, तो मैं टीपीपी पे ही बता देता हूँ। टीपीपी पे क्लिक करके आपको जो जैसा कंट्रोल रखना चाहते हैं, आपको यहाँ पे कुछ भी इधर उधर जो जिधर रखना चाहते हैं रख सकते हैं। कोई छोटा कर सकते हैं या बड़ा भी आप लोग कर सकते हैं। सॉरी, यानी कि कंट्रोल में जो जिसे जितना बड़ा करना चाहते हैं वो कर सकते हैं।
नॉट बड़ा। आप लोग जितना भी बड़ा रखना है आपको स्मॉल, छोटा, बड़ा, छोटा, नीचे, ऊपर, आप जैसा रखना चाहते हैं रख लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करके सेव कर सकते हैं, not don't save पे क्लिक करके आप लोग सेव नहीं करना चाहते वो भी कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल करें सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye bye, thank you for watching, जय हिंद, जय भारत।